Hello guys and welcome to codes dot soabism. यहाँ पर मैं आपको एक प्रोग्राम करवाने वाला हूँ जिसमें मैं callbyreference को और ज़्यादा क्लियर करने वाला हूँ आपको। तो गाइज यहाँ पर क्या होगा मैं बताता हूँ। यहाँ पर एक फंक्शन हमारा क्या करता है, वो ट्रांसफॉर्मेशन करता है हमारे वैल्यूज की, और वो क्या कर देता है, ए को बना देता है ए का क्यूब और बी को बना देता है बी का क्यूब। मतलब जब हम फंक्शन को कॉल करते हैं तो उसके बाद जो भी हमारी वैल्यूज होंगी वो ट्रांसफॉर्म होके ए क्यूब और बी क्यूब में कन्वर्ट हो जाएगी। यहाँ पर आफ्टर होगा, और यहाँ पर मैंने एक छोटी सी चीज दिखाई है, मैथ डॉट एच का भी मैंने आपको यूज दिखाया है। ये हेडर फाइल हम इसलिए इंक्लूड करते हैं क्योंकि यहाँ पर मैं पावर फंक्शन को यूज करके आपको दिखाने वाला हूँ कि कैसे हम पावर निकाल रहे हैं। इसे हम पावर बोलते हैं, ठीक है। हम ए पावर थ्री कर रहे हैं, तो यहाँ पर ये पावर फंक्शन मैंने यूज करके आपको समझाने की कोशिश करी है। आप बिन पावर फंक्शन के भी कर सकते हो इसे। आप यहाँ पर क्या कर दो, star P T R equals star P T R into star P T R into star P T R कर दो। तीन बार आप उसे मल्टीप्लाई कर दोगे तो वो भी वही चीज हो गई। लेकिन ये कॉन्सेप्ट मैंने पहले भी पढ़ाया है और इसको मैं रिवाइज करवा रहा हूँ आपको, और चीजें आपको याद रहनी चाहिए, इसलिए मैं रिवीजन भी कराता रहता हूँ और इसलिए ये प्रोग्राम्स भी कराता हूँ। तो ये चीज आप समझो। पहले हमने क्या किया, ये मेन फंक्शन बनाया, वॉइड रिटर्न टाइप है उसका, एंड में हमारा रिटर्न जीरो नहीं होगा। फिर हमने क्या किया, यहाँ पे दो तीन लाइन्स है, हमने क्या बोला, ए को टू कर दो, बी को थ्री कर दो, और दोनों इंटीजर टाइप है। फिर हमने बोला प्रिंट करो before calling the function, A की वैल्यू परसेंटेज डी है, बी की वैल्यू परसेंटेज डी है, दोनों को ए बी दे दिया, ठीक है। ये चीज हम समझते हैं। फिर हमने क्या बोला, फंक्शन को कॉल करो। फंक्शन में आप क्या दोगे, ए और बी का एड्रेस दे दो। आपने एड्रेस दे दिया ए और बी का, इसका मतलब आपने callbyreference किया है, आपने रेफरेंस देके उसे कॉल किया है, आपने फंक्शन का एड्रेस दे दिया। और फंक्शन को हम जब देखेंगे यहाँ पर, तो ये फंक्शन क्या करता है, ये फंक्शन रिटर्न कुछ नहीं करता, लेकिन लेता है, दो पॉइंटर वैल्यूज माँगता है ये, और जो इंटीजर टाइप की पॉइंटर वैल्यूज है उन्हें माँगता है। तो यहाँ पर पी टी आर वन है पहली वैल्यू, पी टी आर टू है दूसरी वैल्यू। तो यहाँ पर एम परसेंट ए जो है, मतलब पहला जो एड्रेस हम देंगे यहाँ पर, वो जाके पी टी आर वन में सेव हो जाएगा, और जब हम दूसरा एड्रेस देंगे एम परसेंट बी, वो जाके पी टी आर टू में सेव हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर क्या होगा, ये दो चीजें करा रहा है। पी टी आर वन को क्या बोल रहा है, ये पाव फंक्शन में डाल दिया मैंने स्टार P T R one. Star का मतलब क्या, dereference operator. Dereference operator क्या करता है, वैल्यू निकालता है उस एड्रेस पे जो पी टी आर वन में सेव्ड है। तो हमने पी टी आर वन में घुसे, फिर वहाँ पर जो एड्रेस है उसमें जो वैल्यू है उसको ढूंढा, उस वैल्यू को हमने मॉडिफाई किया है। हमने बोला है पाव पी टी आर वन और थ्री, ये हमारे फंक्शन का सिंटैक्स होता है। जो पहला वाला होता है वो हमारा बेस होता है, जो दूसरा वाला होता है वो हमारा एक्सपोनेंट होता है, और फिर यहाँ पर पावर निकल जाता है पावर फंक्शन से। ये हमारा प्री डिफाइंड फंक्शन होता है। जैसे हमारा प्रिंट एफ फंक्शन है, कुछ प्रिंट कराता है, वैसे ही हमारा पावर फंक्शन होता है, वो पावर निकाल के आपको रिटर्न कर देता है। और रिटर्न वैल्यू यहाँ कहाँ सेव्ड होगी, स्टार पी टी आर वन में। इसका मतलब भी आपको मैं समझा देता हूँ, ये कर क्या रहा होगा मैं बताता हूँ।
ये चीज आप कर नहीं रहे हो, लेकिन मैं आपको इनर प्रोसेस दिखा रहा हूँ कि हो क्या रहा होगा अंदर, अंदर जाके क्या हुआ होगा। स्टार पीटीआर वन जो है, मतलब वैल्यू जो है, यहाँ पर वैल्यू क्या होगी टू, उसको हम तीन बार मल्टीप्लाई करवा रहे हैं, ये हमारा प्रोसेस हो रहा होगा अंदर। और ये ऐसे यहाँ पर हमारा एक्सपोनेंट निकल रहा होगा और कॉल करने के बाद हमारा यहाँ पर नई वैल्यूज प्रिंट हो जानी चाहिए। यही हमारे callbyreference का काम होता है कि वो हमारे मेन फंक्शन में भी वैल्यूज चेंज कर देता है, क्योंकि हमने एड्रेस दिया होता है। तो गाइज इस प्रोग्राम को मैं आपको रन करके दिखाता हूँ, सेव कर लेना और फिर इसे रन कराना। यहाँ पर देखो आ गया है, before calling function a equals two, b equals three, after calling function a equals eight, b equals twenty seven. तो मान लो जब हम कभी बड़े-बड़े फंक्शंस बनाते हैं, ये तो चलो आपको समझ आ गया, आपको, अ, पावर निकालनी होगी तो सीधा मेन फंक्शन में भी तो कर सकते हो। ये फंक्शन क्यों बनाना अलग से, ये मैथ्स डॉट एच भी क्यों इंक्लूड करना, सीधा आप a into a into a कर दो और उसे प्रिंट करवा दो तो आपका क्यूब आ गया। तो मैं ये बोलना चाहता हूँ, ये चीजें हमारी यूज पता है क्यों होती है, ये एक्स्ट्रा चीजें हमारी हेल्प करने के लिए बनाई गई हैं। मान लो आपको पावर फाइव करना हो या एट करना हो या टेन करना हो, तो आप बस मैथ डॉट एच इंक्लूड कराओ और पावर फंक्शन लिख दो, और यहाँ पर दो चीजें लिखनी पड़ेगी आपको। लेकिन आपको बहुत बड़ा पावर करना हो तो उसमें आपको प्रॉब्लम होगी, आप कर नहीं पाओगे उस चीज को। तो ये इजी बनाने के लिए है काम, ये आपके काम को बढ़ाने के लिए नहीं, ये कम करने के लिए होता है। और जब आप बड़े फंक्शंस बनाओगे और अच्छे से प्रोग्रामिंग कर रहे होगे ना, तो आपको समझ आएगा कि हमारे फंक्शंस कितने यूजफुल होते हैं। ये जो प्री डिफाइंड फंक्शंस होते हैं और जो हम लाइब्रेरीज ऐड कराते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं हमारे लिए। आगे आप प्रोग्रामिंग में ये सारी चीजें समझोगे बहुत अच्छे से। आपको यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन करानी थी, जैसे मान लो हमने पहले एक, एक फंक्शन देखा था, हमने वैल्यू को स्वैप करवाना था तो यहीं पे करवा लेते, अलग से क्यों कर रहे हैं। मैं ये चीज इसलिए बता रहा हूँ कि मान लो अगर आपको बहुत बड़ा प्रोग्राम कोई लिखना है और उसमें ऐसी कुछ ट्रांसफॉर्मेशंस करानी है, ट्रांसफॉर्मेशन किसी भी टाइप की हो सकती है। मान लो ए और बी में हम टेन ऐड करना चाहते हैं और यहाँ पर हम बार-बार उस चीज को ऐड नहीं कराना चाहते, बार-बार वही लाइन हम सेम लिखना नहीं चाहते और हमने फंक्शन बना दिया, तो हम बस फंक्शन को कॉल कर देंगे और वो मॉडिफाई करता जाएगा। समझ रहे हो इस बात को? तो यहाँ बड़े-बड़े प्रोग्राम्स में इनका काम आता है और callbyreference हमारा इंपॉर्टेंट था समझने के लिए, इसलिए मैंने इतने सारे आपको प्रोग्राम्स कराए। आई होप आपको अच्छे से समझ आ गया होगा और आगे हम अब दूसरी चीजें भी पढ़ना शुरू करेंगे। और मैं आपको यहाँ पर एक काम देना चाहता हूँ, आप अपने हिसाब से ट्रांसफॉर्मेशन करा के देखो, ठीक है। यहाँ पर मान लो ए को आप बनाना चाहते हो ए प्लस टेन, ठीक है, और इसका आप होल ब्रैकेट करके इनको आप थ्री से मल्टीप्लाई कराना चाहते हो। मैं आपको ये होमवर्क दे रहा हूँ और ये आप करना जरूर, ठीक है। तो आपके लिए बेनिफिशियल होगा और आपको समझ आएगा कि ये काम हो कैसे रहा है। और जो जो बनाएगा वो कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकता है और मुझे अच्छा लगेगा अगर आप खुद ट्राई करके ये चीजें करोगे। यहाँ पर आप प्लस टेन कर देना, ठीक है, ये आपका ट्रांसफॉर्मेशन होके एक और आपको फंक्शन बनाना है, ठीक है। तो आई होप आपको callbyreference का मतलब समझ आया होगा और उसका यूज समझ आया होगा। बाद में हम प्रोजेक्ट भी करने वाले हैं और होपफुली ये हमारा Cprogramming का कोर्स जल्दी खत्म हो जाएगा। तो गाइज इस वीडियो के लिए इतना ही। मुझे सपोर्ट करो और लोगों के साथ शेयर करो जिन्हें लग रहा है कि हाँ हम तो प्रोग्रामिंग कर ही नहीं पाएंगे या फिर फर्स्ट ईयर में है और नए नए हैं प्रोग्रामिंग की फील्ड में और सीखना चाहते हैं और सोच रहे हैं कि मैं कहाँ से शुरू करूँ, तो ये बेस्ट जगह होने वाली है। यहाँ पे और भी दूसरी चीज़ें धीरे-धीरे मैं पोस्ट करता रहूँगा। तो guys thank you and I will see you in the next video.